नमस्कार, यह AKASHVANI है। अभी आप नूरी शोभा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में नई दिल्ली में केंद्रीय मंत्री परिषद की बैठक जारी। प्रधानमंत्री कल से शुरू हो रही पाँच राज्यों की यात्रा के दौरान एक लाख छह हजार करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का शुभारंभ करेंगे। पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में नए प्रधानमंत्री का चुनाव जारी। शहबाज शरीफ से होगा उमर अयूब का मुकाबला। वन्य जीव दिवस के अवसर पर आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वन्य जीव प्रेमियों को बधाई दी। न्यूजीलैंड को पीछे छोड़ते हुए विश्व टेस्ट चैंपियनशिप रैंकिंग में शीर्ष एक पर पहुँची भारतीय क्रिकेट टीम। अब समाचार विस्तार से। चुनाव आयोग द्वारा लोकसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता कर रहे हैं। यह बैठक राष्ट्रीय राजधानी के चाणक्यपुरी डिप्लोमेटिक एन्क्लेव में स्थित सुषमा स्वराज भवन में हो रही है। यह बैठक उनकी सरकार के दूसरे कार्यकाल के दौरान इस तरह की लगभग आखिरी बैठक हो सकती है, क्योंकि इस साल अप्रैल मई में लोकसभा चुनाव होने की उम्मीद है। यह बैठक महत्वपूर्ण है क्योंकि भाजपा के नेतृत्व वाले सत्तारूढ़ राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन ने तीसरे कार्यकाल के लिए केंद्र में सत्ता बरकरार रखने का विश्वास व्यक्त किया है। चुनाव आयोग अगले कुछ सप्ताह में चुनाव कार्यक्रम की घोषणा कर सकता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल से शुरू हो रहे पाँच राज्यों के दौरे में एक लाख छह हजार करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का शुभारंभ करेंगे। वे तेलंगाना, तमिलनाडु, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और बिहार के तीन दिनों के दौरे पर रहेंगे। प्रधानमंत्री कल सुबह लगभग साढ़े दस बजे तेलंगाना के अली आदिलाबाद में छप्पन हजार करोड़ रुपए से अधिक की कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन, लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। इन परियोजनाओं में मुख्य परियोजनाएँ बिजली क्षेत्र से संबंधित है। श्री मोदी कल ही तमिलनाडु में कलपक्कम में भाविनी का भी दौरा करेंगे। प्रधानमंत्री मंगलवार को सुबह करीब 10 बजे हैदराबाद में नागरिक उड्डयन अनुसंधान संगठन केंद्र राष्ट्र को समर्पित करेंगे। उसी दिन सुबह 11 बजे वे तेलंगाना में सांगारेड्डी में 6,800 करोड़ रुपए की कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन, लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे।
शाम करीब साढ़े तीन बजे प्रधानमंत्री ओडिशा में जाजपुर के चांदी खोले में 19,600 करोड़ रुपए की कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन, लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। श्री मोदी 6 मार्च को कोलकाता में सुबह करीब सवा दस बजे पंद्रह हजार चार सौ करोड़ रुपए की कई कनेक्टिविटी परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। इसके बाद शाम करीब साढ़े तीन बजे प्रधानमंत्री बिहार के बेतिया में लगभग आठ हजार सात सौ करोड़ रुपए की विभिन्न विकास परियोजनाओं का उद्घाटन, लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। वे मोतिहारी में मुजफ्फरपुर मोतिहारी एलपीजी पाइपलाइन का उद्घाटन करेंगे और इंडियन ऑयल के एलपीजी बाल बाटलिंग संयंत्र और भंडारण टर्मिनल का लोकार्पण करेंगे। पाकिस्तान में नया प्रधानमंत्री चुनने के लिए आज नेशनल असेंबली में वोट डाले जा रहे हैं। असेंबली सचिवालय के अनुसार पिछले महीने हुए चुनाव में खंडित जनादेश शहबाज शरीफ पीएमएलएन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के संयुक्त उम्मीदवार हैं। पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ पार्टी के अमर अयूब खान ने भी कल अपना नामांकन दाखिल किया था। विजयी उम्मीदवार को कल पाकिस्तान के राष्ट्रपति भवन ऐवान एस सदर में शपथ दिलाई जाएगी। आज विश्व वन्यजीव दिवस है। जैव विविधता संरक्षण के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए हर साल तीन मार्च को यह दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष वन्य जीव दिवस का विषय है लोगों और ग्रह को जोड़ना, वन्य जीव संरक्षण में डिजिटल नवाचार की खोज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज विश्व वाणिज्य दिवस के अवसर पर वन्य जीव प्रेमियों को बधाई दी है। सोशल मीडिया पोस्ट में प्रधानमंत्री ने उन लोगों की सराहना की जो वन्य जीव संरक्षण के प्रयासों में सदैव आगे रहते हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज का दिन पृथ्वी को संरक्षण देने की प्रतिबद्धता के साथ जीवन की अतुलनीय विविधताओं को मानने का दिन है। भारतीय क्रिकेट टीम न्यूजीलैंड को पीछे छोड़ते हुए विश्व टेस्ट चैंपियनशिप रैंकिंग में शीर्ष पर पहुँच गई है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने आज विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का संशोधित अंत अंक तालिका जारी की। वेलिंगटन टेस्ट मैच में न्यूजीलैंड पर ऑस्ट्रेलिया की जीत से भारत पहले स्थान पर पहुँच गया है। वर्तमान में भारतीय टीम इंग्लैंड के साथ जारी पाँच क्रिकेट टेस्ट मैचों की श्रृंखला में तीन एक से आगे है और अंतिम मैच में भारत की जीत से उसकी स्थिति मज़बूत हो जाएगी। सैन्य कार्य विभाग काल में आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया पर पहल पर दो दिन के विचार मंथन कार्यक्रम का आयोजन करेगा। इसकी अध्यक्षता प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल अनिल चौहान करेंगे और रक्षा सचिव गिरिधर अरामाने मुख्य वक्ता होंगे। रक्षा मंत्रालय के अनुसार इस कार्यक्रम का उद्देश्य चुनौतियों से निपटना और सशस्त्र बलों के स्वदेशीकरण को गति देना है।
विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर ने भारत की विदेश नीति की सराहना करते हुए आम लोगों की वैश्विक मामलों के बारे में अच्छी जानकारी रखने की आवश्यकता पर बल दिया है। वे कल अपनी पुस्तक वाई भारत मैटर्स के विमोचन समारोह को संबोधित कर रहे थे। डॉक्टर जयशंकर ने इस बात पर ज़ोर दिया कि आम लोगों के लिए विदेश नीति के मामलों में सक्रिय रूप से जुड़ना आवश्यक है। विदेश मंत्री ने इस बात पर ज़ोर दिया कि प्रत्येक भारतीय नागरिक को विदेश नीति में रुचि लेनी चाहिए। उन्होंने कहा कि सरकार ने पिछले साल लगभग एक करोड़ तीस लाख नए पासपोर्ट जारी किए थे और वर्तमान में लगभग सवा तीन करोड़ भारतीय दुनिया भर में रह रहे हैं। विदेशी मंत्री ने कहा कि विदेश जाने वाले भारतीय लोगों की संख्या तीन दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कल नई दिल्ली में स्वदेशी रक्षा नवाचार को बढ़ावा देने के लिए डेफ कनेक्ट 2024 का उद्घाटन करेंगे। डेफ कनेक्ट देश के रक्षा नवाचार परिदृश्य में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है, जो सशस्त्र बलों, रक्षा उद्योग, स्टार्टअप, शिक्षाविदों और नीति निर्माताओं सहित प्रमुख हितधारकों को एक साथ लाएगा। इस आयोजन का उद्देश्य सार्थक जुड़ाव को बढ़ावा देगा, अत्याधुनिक प्रौद्योगिकियों का प्रदर्शन करना और रक्षा क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देना है। यह आयोजन रक्षा क्षेत्र में भारत के अग्रणी उद्योगों में बड़ी संख्या में नवाचारों को और निवेशकों को आकर्षित करेगा। निकारागुआ भारतीय फार्माकोपिया को मान्यता देने वाला विश्व का पहला स्पेनी भाषा देश बन गया है। भारत और निकारागुआ ने दवाइयों के विनियम, विनियमन के क्षेत्र में सहयोग के बारे में फार्माकोपिया से संबंधित एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। फार्माकोपिया एक सरकारी प्रकाशन है जिसमें चिकित्सीय दवाइयों की सूची होती है तथा इन दवाइयों के प्रभाव और उपयोग संबंधित निर्देश होते हैं। इसी के साथ समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।